आज मैं आप लोग के साथ ऐसी पावरफुल चीज शेयर करूंगी जिसको यूज़ करने से सिरफ और सिरफ 15 मिनट में आपके फेस पे अगर पिमपल्स हैं, रिंकल्स हैं, स्याया हैं या फिर आपके नकल्स ब्लैक हैं, कोनिया ब्लैक हैं, हैंड फिट ब्लैक हैं, फीस ब्लैक हैं, तो आप उसको वाइट कर सकते हैं, अगर आप लोग की नेक ब्लैक हैं, तो नेक भी वाइट कर सकते हैं, हैंड फिट पे इसको यूज़ कर सकते हैं, फेस पे यूज़ कर सकते ह जाएंगे फेस पे बन जाते हैं ब्लैक हैस या नोस पे तो इससे आपके ब्लैक हैस भी खत्म हो जाएंगे उसके बाद अगर आप लोगों की आइस की नीचे डार्क सरकर बन चुके हैं तो वह भी खत्म हो जाएंगे इतनी अच्छी चीज है क्यों न फिर जल्दी से आप लोगों के साथ शेयर की जाए तो इससे पहले आप लोगों से चोड़ती से रिक्वेस्ट है कि आप लोगों वीडियो को लाइक क्यों नहीं करते हैं जल्दी से वीडियो को लाइक कर लें चैनल को सब्सक्राइब कर लें जस्ट 15 मिनट में आपका फेस हो जाएगा वाइट चमक जाएगा फेस पे शाइन आ जाएगी आप लोगों को लाइव रजल दिखाने वाली हूँ तो चलिए फिर बिना टाइम जाएग टेप गयर मैं आप लोगों को बताती हूँ कि वो कौन सी चीज है जिसको यूज करके आप विड आउट साइट अपने फेस को वाइट कर सकते हैं जो चीज यहां मैं आप लोगों के साथ शेयर करने चाहरी हूँ वो यह है सेवन हर्पल उप्टन बहुत ही जबदस उप्टन है यह आपको कुछ लोगों कुछ गर्में भी बना लेते हैं बना लें तो बेहतर है तो आप लोगों को यह मार्किट से अगर बना हुआ मिल जा है लेकिं मज़ीद में आप लोगों को यूज करके इसका रजल दिखाती हूं तो चलिए फिर मैं इसको अपने फेस पर अप्लाय करती हूं सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि अगर आप लोगों के फेस पर इच्छाइया है तो आप उसको खतम करना चाहते तो अपने इसका इस तरीके से करना है कि आपने इसको क्रीम की तरह लेप करके लगा के ओवरनाइट के लिए चोड़ देना और अपने फेस को वाश कर लेना है इसी तरह आप जब दे इसको यूज करेंगे तो आपके फेस की सियाया खतम हो जाएंगी उसके बाद आप लोगों इसका हो शब्सेदी आप लोगों क्या क्या सकतु है तो आपने इसको अपने फेस पर अप्लाइ करना थे किसी पार को भी आप छाम काना चालते हैं तो आप्लाइ करने का आपको क्या करना है दो से तीन में मसाज करनी है तो चलिए भी हम मसाज कर लेते हैं दो से तीन मिनट फेस पर सोफट हैंड के साथ मसाज करेंगे तो 15 मिनट हो चुकिए और मैं आ चुकी है आप लोगों के पास वापिस तो आपने क्या करना है जब पंदरा मिनट हो जाएंगे तो फेस बिल्कुल ड्राइ हो चुका होगा मेरा भी फेस ड्राइ हो चुका है तो आपने क्या करना इस तरह से इसको रगड़ना जब आप रगड़ेंगे तो सुविया डाप बनके यह खुद बाखुद ही उतर जाएगा लेकिन मेरी सքीन सेंस्टिव है इसकी मेरी सेंस्टिव है इस這個是 my right हो जाएगी तो मैं इसको रगड़ के नहीं पतानाँगी मैं इसको वाश करूगी अगर आप लोगम की सकन वी सैंसिटिव है तो आप दो इसको वाश कर लिजिएगा तो चलिए हमें वाश करके वापिस आप अब नोगों के साथ रजल शेयर करती हैं तजि की में ने अपने फेस को रच कर ली और ना आगए आप लोगों के पास वापीस तो यह देखे मेरा फेस अबी तक गिला है और मैरे इसलिए पणाब सफनी है ताब के आप लोगों को रजल डिखा च्कुूँ ताकि आप लोगों को result अच्छी तरह से शोड़ हो जब मैंने इसको अपने face पे apply किया आप लोगों को पता है कि किसी किसम का कोई मेरे face पे make up apply नहीं था हुआ और अभी मैंने wash किया किसी किसम का कोई मेरे face पे make up नहीं है सिर्फ इसको wash करने के बात ही यह result है मेरे स्किन बहुत साथी है, अब मुझे अच्छी लग रही है, खुब शूरवसी स्किन लग रही है, भी तो आप लोगों को मसला क्या है? इतनी अच्छी विडियो आए इतना अच्छा रिज़ल्ट है फिर भी आप वीडियो को लाइक नहीं करते जल्दी से वीडियो को लाइक करें और कमेंट में बिताएं कि आप लोगे करें कैसा लगा अब हम कुछ इंपोर्टन बाते कर लेते हैं तो इस उप्टन को जो 10-year के हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं जाहे आप बॉइस हैं गल्स हैं कोई भी है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं उसके बाद इसका कोई साइड फैक्त नहीं होने वाला और उसके बाद साथ साथ जैसे कि कुछ लोगों के स्किन ओली होती है गर्मि ये इजास्त देजिए तो हमें याद रखेगा अलाफ विस